Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री mohan yadav ने पदभार ग्रहण करने के कुछ ही घंटों बाद सनसनीखेज आदेश निकाले, जिसके कारण पूरे Madhya Pradesh के साथ ही देश में वह सुर्खियों में बन चुके हैं। और वह आदेश है Loudspeaker जो मंदिर और मस्जिदों पर लग रहे हैं उसको लेकर। उसी को लेकर पिछले काफी दिनों से Vishva Hindu Parishad सहित लगा तमाम हिंदूवादी संगठन मुहिम चला रहे थे। हमारे साथ Vishva Hindu Parishad के प्रांत संपर्क प्रमुख मौजूद है, हम बात करते हैं। मतलब किस तरह की मुहिम थी और आज जिस तरह से पहला आदेश मुख्यमंत्री ने निकाला, क्या सोचते हैं आप लोग?
देखिए, सबसे पहले तो मैं सभी Madhya Pradesh के वासियों को नए मोहन युग के शुरुआत की शुभकामना और बधाई देना चाहता हूं। Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री mohan yadav जी ने जो Loudspeaker को बंद करने की जो आदेश दिया है कि जिसको भी आपत्ति हो वो Loudspeaker से वो बंद किए जाए, उसके लिए मैं माननीय mohan yadav जी का धन्यवाद ज्ञापित करता हूं और आशा करता हूं कि Vishva Hindu Parishad के विधि प्रमुख और विधि के जो हमारे प्रशासनिक टीम है उसने एक मुहिम इंदौर में चलाई थी, जिसमें स्पष्ट तौर पर जितने भी थाने हैं इंदौर के वहां पर जाकर ज्ञापन दिया था कि हमें जो मस्जिदों पर Loudspeaker लगे हुए हैं उनसे आपत्ति है। हमने आपत्ति दर्ज कराई थी कि इन लाउडस्पीकरों को उतारा जाए, इनकी आवाज़ जो है, जो साउंड होता है उससे हमें आपत्ति है। उस पर आज Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री mohan yadav ने संज्ञान लिया है। मालवा से यह मुहिम चली थी, मालवा के मुख्यमंत्री बने हैं, मुख्यमंत्री ने एक बहुत अच्छा आदेश पारित किया है, उसका पालन प्रशासन अब करेगा, मुझे ऐसा लगता है।
लेकिन उसमें तो मंदिर भी शामिल हो गया, मंदिर में भी समय समय पर घंटे घड़ियाल बनेंगे, Loudspeaker नहीं लगेंगे, ऐसा भी उस आदेश में आदेश निकाल दिया गया।
देखिए, सनातन के जितने भी मंदिर हैं वहां से हमेशा सभी धर्मों की जय हो की आवाज आती है और इनके Loudspeaker से हमेशा केवल इनके ही धर्म के विषय में आवाज आती है। ये केवल ये बोलते हैं कि हमारे अल्लाह, हमारे भगवान वो ही सर्वश्रेष्ठ हैं, उसके अलावा कोई श्रेष्ठ नहीं। इस बात की आपत्ति हमने दर्ज कराई थी। और कहीं से कहीं पर भी मंदिरों से कभी आपने सुना नहीं होगा कि मंदिरों से साउंड में ऐसी कोई आवाज आती है कि केवल
लेकिन साउंड को लेकर जिस तरह से आदेश निकाला है वो दोनों ही मंदिर मस्जिद दोनों के लिए निकाल दिया। आपकी मुहिम थी, आपकी सरकार, आप मान रहे हो बीजेपी की सरकार बनी है, तो एक ही निकालना था कि मस्जिदों पे जो Loudspeaker है उसको लेकर ये आदेश है, लेकिन दोनों को लगाकर कंट्रोवर्सी हो रही है। इसको किस तरह से आप मुहिम, जो आपकी मुहिम को कैसे सार्थक होते हुए देखोगे?
देखिए, सरकार ने स्पष्ट कहा है कि ऐसे Loudspeaker जिससे किसी को आपत्ति हो तो हमने आपत्ति दर्ज कराई थी किन लाउड स्पीकरों पर? मस्जिद के लाउड स्पीकरों पर, जो दिन में सवेरे, दिन में शाम को सिर्फ जोर जोर से उनके ही धर्म की बात करते हैं। तो जो आपत्ति दर्ज करे हुए Loudspeaker हैं हमारे द्वारा, वो है मस्जिदों वाले। और यदि मंदिरों पर भी ऐसे अनावश्यक कोई साउंड आते हैं तो निश्चित तौर पर supreme court की एक गाइडलाइन है, उसके तहत मंदिरों पर हम लोग हमेशा उसका पालन करते हैं। किंतु आज तक supreme court के गाइडलाइन का पालन कभी भी मस्जिदों ने नहीं किया है। इसी मुहिम को देखते हुए जो इंदौर में प्रथम चलाई गई, योगी आदित्यनाथ ऐसे मुख्यमंत्री थे उत्तर प्रदेश के जिन्होंने लाउड स्पीकरों को कंट्रोल में किया, मस्जिदों को कहा। वही मुहिम सरकार के माध्यम से मोहन युग में माननीय mohan yadav जी, जो यदुवंशी समाज से हैं, क्योंकि यदुवंशी ही समझ सकता है, गोपालक ही समझ सकता है सनातन के दर्द को, उन्होंने स्पष्ट सरकारी भाषा में संकेत दिया है कि जो मस्जिदों के Loudspeaker हैं जिससे तकलीफ होती है उसके साउंड को कम किया जाए या उसे उतारा जाए।
लेकिन कहीं पर भी आदेश में इस तरह से उल्लेख नहीं है। उन्होंने तो दोनों के लिए आदेश निकाल दिया, मंदिर और मस्जिद दोनों को शामिल कर लिया गया। लेकिन Vishva Hindu Parishad, हिंदूवादी संगठन जितने भी थे, लगातार मुहिम चला रहे थे, वो किस तरह से सार्थक होते हुए नजर आ रही? कहीं लग रही है आपको कि सार्थक हो गई हमारी मुहिम? क्योंकि अब आने वाले दिनों में तो वो भी आपत्ति दर्ज करवा सकते हैं, जैसे आके आपने कहा कि हमने आपत्ति दर्ज करवाई थी, तो वो भी आपत्ति दर्ज करवा सकता संबंधित मंदिर से इस तरह से इस तरह के ध्वनि प्रदूषण हो रहा है।
देखिए, ध्वनि प्रदूषण हो रहा है यदि मंदिरों से, तो निश्चित तौर पर हम तो वैसे supreme court की गाइडलाइन को फॉलो करते हैं, मैंने फिर कहा आपसे। और हम तो हमारे ध्वनि विस्तारक यंत्र जो हैं वो बहुत ऐसी आवाज़ में चलाते हैं जो एक, जिसका एक मानक है। हमने कभी ऐसे मानक से कभी भी ध्वनि यंत्र नहीं चलाए हैं जिससे किसी को आपत्ति हो या किसी के कानों में उस आवाज़ से तकलीफ हो। लेकिन इन्होंने जो मस्जिदों पर Loudspeaker चलाए हैं वो स्पष्ट तौर पर आपत्तिजनक हैं। इसलिए है, मैं फिर आपसे कहना चाहता हूं कि सनातन हमेशा कहता है कि सभी धर्मों की जय हो, लेकिन ये कहते हैं कि सिर्फ हमारे ही धर्म की जय हो और अल्लाह ही सर्वश्रेष्ठ है, हमारा ही बाप सर्वश्रेष्ठ है, लेकिन हमारा बाप भी सर्वश्रेष्ठ है। हम ये कहना चाहते हैं, इस बात की आपत्ति हमने दर्ज कराई थी और इस बात से हमें मस्जिदों पर जो Loudspeaker है, जो बोलते हैं, जो चिल्लाते हैं, उससे आपत्ति है और रहेगी। और प्रशासन को हमारी बात को सुनना चाहिए। हमने आपत्ति दर्ज कराई थी, उनके साउंड को कम करना चाहिए और मस्जिदों पर से Loudspeaker को उतार देना चाहिए। मैं तो अपील करना चाहता हूं उन मौलवियों से और मस्जिदों के जो भी रक्षक हैं जो वहाँ पर कार्य करते हैं कि देखें कि इस प्रकार से किसी अन्य धर्म के लोगों को कोई तकलीफ ना हो। धर्म जो होता है उससे कभी भी किसी अन्य वर्ग के व्यक्ति को या किसी व्यक्ति को तकलीफ नहीं होना चाहिए। मस्जिद हो, मंदिर हो, गिरजा गिरजाघर हो या और कोई स्थल हो, वो सिर्फ शांति के प्रतीक होते हैं। वहाँ से इस प्रकार की आवाज़ नहीं आना चाहिए जिससे किसी भी व्यक्ति को कोई कष्ट हो। तो ये जो आवाज़ मस्जिदों से आती है वो हिंदू और सनातनियों के लिए कष्टदायक है, पीड़ादायक है। इसीलिए हमने इस मुहिम को शुरू किया था और Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री mohan yadav जी ने उसको कंप्लायंस के लिए प्रशासन को कहा है, एक आदेश पारित किया है कि ऐसे ध्वनि यंत्र जिनसे तकलीफ होती हो उन्हें तत्काल प्रभाव से बंद किया जाए और उतारा जाए। उनको एक सरकार से परमिशन भी लेना पड़ेगी यदि इस प्रकार के आपत्तिजनक ध्वनि यंत्र का कोई उपयोग कर रहा है तो।
भाई साहब, एक और आदेश निकाला, मटन और जो दुकानें लग रही है रोडों पर, जो खुले में बिक रहा है, उसको किस तरह से देखते हैं, उससे क्या मैसेज देना चाहती है यह सरकार? Vishva Hindu Parishad और हिंदूवादी संगठन भी समय समय पर इस तरह से मोर्चा खोलते रहे।
देखिए, एक यदुवंशी ही समझ सकता है, एक गोपालक ही समझ सकता है। mohan yadav यदुवंशी हैं, यादव समाज से आते हैं, वही समझ सकते हैं कि मटन और मांस क्या होता है। इसलिए ये स्पष्ट संकेत है सरकार की ओर से कि चलिए, एक नियम तो है कि लाइसेंस के द्वारा ही इसकी बिक्री की जाए, किंतु हम लोग देख रहे हैं कि बिना लाइसेंस के भी कई अन्य धर्म के लोग उसकी बिक्री कर रहे हैं। तो mohan yadav जी ने स्पष्ट कहा है कि धार्मिक स्थलों के पास और यदि कोई बिना लाइसेंस के मटन मांस और इसकी बिक्री कर रहा है तो वो नहीं होना चाहिए। Madhya Pradesh में, उत्तर प्रदेश के बाद अब Madhya Pradesh में भी ये सब नहीं चलेगा।
और कुछ आपकी रहेगी, जिस तरह से लगातार आदेश निकाले उन्होंने, मोर्चा संभालते ही हिंदू संगठनों की जितनी भी मांगे थी उसके पीछे पीछे जिस तरह से उन्होंने आदेश निकाले, तो आने वाले दिनों में भी इस तरह के कोई और आदेश निकल सकते हैं?
देखिए, एक सराहनीय कदम मोहन जी का, मैं इसके लिए Madhya Pradesh की mohan yadav सरकार को बधाई देना चाहता हूं। और हमारा जो मुहिम को उन्होंने समर्थन दिया है उसके लिए मैं भी उनको धन्यवाद ज्ञापित करता हूं। और अब प्रशासन को देखना है कि सरकार के आदेश का प्रशासन कैसे कंप्लायंस करती है। यह विषय न mohan yadav जी का रहा, न Vishva Hindu Parishad का रहा, अब यह विषय रहा प्रशासन का। शासन ने आदेश दिया, प्रशासन को उसका कंप्लायंस करना है। तो हम तो बिल्कुल पूर्णतः सफल मानते हैं कि Vishva Hindu Parishad के विधि प्रमुखों ने जो प्रशासनिक दल है उसने जो मुहिम चलाई थी इंदौर के अंदर, उसका कंप्लायंस अब जाकर Madhya Pradesh में हुआ है।
इस बात से हम पूर्ण संतुष्ट हैं। आगे भी सनातन के लिए इस सरकार में कार्य होते रहेंगे। मुझे विश्वास है इस बात का कि वो दर्द समझ सकते हैं धार की भोजशाला का। क्यों? क्योंकि वो यदुवंशी हैं, वो समाज से आते हैं जो गोपालक होते हैं। वो दर्द समझ सकते हैं मथुरा का, वो दर्द समझ सकते हैं कि धार भोजशाला में मां शारदा के यहाँ क्या हो रहा है। अब मैं आशा करता हूं इस सरकार से कि अगली बार कोई भी किसी प्रकार की बात या भोजशाला जैसे स्थल पर विवादित बात इस Madhya Pradesh में न हो।
इसके अलावा एक और मुद्दा है, इन Madhya Pradesh में पिछले कुछ दिनों से सर तन से जुदा का भी कई लोगों को हिंदूवादी संगठन से जुड़े हुए नेताओं को धमकी मिली, लेकिन किसी भी व्यक्ति को अभी तक सुरक्षा प्रदान नहीं की। पूर्व में भी बीजेपी की सरकार मौजूद थी, क्या लगता है अब ऐसे लोगों को क्या mohan yadav सरकार सुरक्षा उपलब्ध करवाएगी? क्योंकि पूरा मामला कहीं ना कहीं राष्ट्र सुरक्षा या इस तरह से जुड़ा हुआ था।
देखिए, सुरक्षा का विषय होता है निश्चित तौर पर सरकार का, और इसमें जो गृह विभाग है वो अपने स्तर पर सुरक्षा प्रदान करता है एक कमेटी के तहत। तो निश्चित तौर पर यदि ऐसी घटनाएं घटती है तो माननीय प्रधानमंत्री जी भी इस चीज़ के लिए बड़े चिंतित हैं कि इस प्रकार की घटनाएं नहीं होना चाहिए। राजस्थान में भी जो घटना घटी वो भी एक सनातन के लिए और पूरे विश्व के लिए, मानव जाति के लिए शर्मनाक रहा है। और यदि इस प्रकार के थ्रेट्स और कहीं से कोई धमकियां आती है तो वो भी निंदनीय है। इस पर निश्चित तौर पर Madhya Pradesh की सरकार जो है वो संज्ञान लेगी और गृह विभाग इसके लिए काम कर रहा है और करेगा।
ये थे हमारे साथ Vishva Hindu Parishad के संपर्क प्रमुख, जिनका कहना था कि जितने mohan yadav ने जिस तरह से आदेश निकाला है वो काफी सराहनीय है और Vishva Hindu Parishad ने इस आदेश को अपने से जोड़कर बताया है, क्योंकि Vishva Hindu Parishad का ऐसा कहना है कि उन्होंने ही सबसे पहले इस मुहिम को लेकर विभिन्न जगहों पर शिकायत की थी और mohan yadav ने उनकी बात को आगे बढ़ाते हुए यह आदेश निकाला है। इंदौर से TV9 Bharatvarsh के लिए संदीप मिश्रा।